आज की वीडियो में हम उन्बोक्सिंग करेंगे एक वाच की तरब से आता है जैसा कि आप देख सकते हो इसे जो मैंने एमजोन से और किया है ऐसे यह मेरा वाच जो है नहीं है यह मेरे फ्रेंग का है और यह जो है लगवाग 15-20 दिन से यूज कर रहा है तो मैंने सुचा कि च अब ङुआ मां था इसम में इसी में है यह दिख सकते हो पर को किमिसे सब्सक्राइब कितना था यह सैथ को दिखिखा रहा हूँ है वन हाजन नाइंटीफ害 रुपीज इसका प्राइज है इसका इसका परॉक्स निकालते हैं अब बाकि कुछ नहीं था इस box में तो इसको करते हैं side और जैसा कि आप देख सकते हो यह जो है timex का है और काफी अच्छा लग रहा है देखने में इसका box भी और इस पर timex की branding की गई है और यहां भी जो है timex की branding की गई है बाकि box के उपर भी timex लिखा हुआ है जैसा कि आप देख सकते हो और काफी सही है और पीछे अगर आप देखोगे जैसा कि आप देख सकते हो और net quantity 1 और RS 595 मतलब कि यहां भी आपको 500 रुपे का बचत हो रहा है चले से खोलते हैं और देखते हैं अपना watch तो यह कुछ हैसे निकलेगा और इसकी safety के लिए जो उपर से यह दिया जात है तो वह आपने चूज कर सकते हो कि कौन सा कलर जो आपको पसंद है बाकि यह देख सकते हो यह कुछ ऐसा रहता है तो इसको रखते हम यहां पर और इसमें जो है एक ऐसा timex का जो है little menu जैसा कुछ मिलता है और इनके watch के बारे में बहुसा ही चीज़े डीटेल में दी गई ह जो कि आप पर सकते हो बाकि हम इसको करते हैं side और बात करते हैं अपने swatch की और मैं आपको बताता हूँ कि यह लगए 25 दिन यूज करने के बाद इसकी जो है क्या हालत हुई है purchase करना चाहिए आपको यह नहीं तो यह आप देख सकते हो swatch का look देख सकते हो यह brown color के strip में आता है और cream color का जो है इसका dial है जो कि आप देख सकते हो और यहाँ पे timex की branding की गई है और नीचे आप देख सकते हो water resistance लिखा हुआ है और यह waterproof है तो इसे आप कहीं भी आसानी से use कर सकते हो बात करें इसके strip बेगरा की तो यहाँ जो है strip पे भी इनकी branding की गई है और पीछे अगर आप देखोगे तो यह जो है यहाँ पे भी timex की branding की गई है बाकी एक sticker है और यहाँ पे जो है एस्टेल से यह बना हुआ है इनका जो टाइल है सो और यह जो है water resistance है जो कि मैंने पहली बताया और यहाँ पे भी लिखा हुआ है और यहाँ पे आप देख सकते हो है दिखा हु यहाँ पे अगर देखोगे आप गौर से तो थुरा सा stress mark आ जाता है तो यह तो normally आप कितनी भी branded या फिर कितनी महेंगी watches में चले जाओ तो यह जो है आपको मिलेगा है क्योंकि यहाँ पे जो है जब यह लगता है तो यह थुरा सा stress mark create कर देता है क्योंकि यहाँ से यह round होत है तो काफी सही है और इतने दिने यूज करने के बाद भी मैं कहूंगा कि बहुत अच्छा है मैंने खुद भी इसे जो यूज किया है जो कि आप दिक्सक्राइब बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में कुछ ऐसा भी आपके भी आतों पे लगेगा तो काफी सही वह थाउजन के रेंज में और अगर इसे कम रेंज में अगर आप जाना चाते हो तो ऐसी भी मैंने वाचिस की अन्बॉक्सिंग और रिभी हो की है अगर आपने नहीं चेक किया है तो एक बाद चैनल चेक आप जरूर करना बाकि परसनली मुझे बहुत अच्छा लगाई और य अपने फ्रेंड और फैमली मेंबर के साथ और कमेंट करके मुझे जरूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा बाकि मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई